Karnataka second PUC Hindi text book answers. Sahitya Gaurav chapter two Kartavya aur Satyata. Questions and answers, notes, summary. I एक शब्द या वाक्यांश या वाक्य में उत्तर लिखिए। प्रश्न एक, हम लोगों का परम धर्म क्या है? उत्तर, कर्तव्य करना हम लोगों का परम धर्म है। प्रश्न दो, कर्तव्य करने का आरंभ पहले कहाँ से शुरू होता है? उत्तर, कर्तव्य करने का आरंभ पहले घर से ही शुरू होता है। प्रश्न तीन, कर्तव्य करना किस पर निर्भर है? उत्तर, कर्तव्य करना न्याय पर निर्भर है। प्रश्न चार, कर्तव्य करने से क्या बढ़ता है? उत्तर, कर्तव्य करने से चरित्र की शोभा बढ़ती है। प्रश्न पाँच, धर्म पालन करने में सबसे अधिक बाधा क्या है? उत्तर, धर्म पालन करने के मार्ग में सबसे अधिक बाधा चित्त की चंचलता, उद्देश्य की अस्थिरता और मन की निर्बलता है। प्रश्न छह, मन ज्यादा देर तक दुविधा में पड़ा रहा तो क्या आघेरेगी? उत्तर, यदि मन कुछ काल तक दुविधा में पड़ा रहा तो स्वार्थपरता निश्चित रूप से आघेरेगी। प्रश्न सात, झूठ बोलने का परिणाम क्या होगा? उत्तर, झूठ बोलने का परिणाम यह होगा कि काम नहीं होगा और दुख भोगना पड़ेगा। प्रश्न आठ, किसे सबसे ऊंचा स्थान देना उचित है? उत्तर, सत्यता को सबसे ऊंचा स्थान देना उचित है। प्रश्न नौ, जो मनुष्य सत्य बोलता है वो किससे दूर भागता है? उत्तर, जो मनुष्य सत्य बोलता है वो आडंबर से दूर भागता है और उसे दिखावा नहीं रुचता है। प्रश्न दस, किनसे सभी घृणा करते हैं? उत्तर, झूठे से हर कोई घृणा करते हैं। अतिरिक्त प्रश्न। प्रश्न एक, कर्तव्य पालन और सत्यता में कैसा संबंध है? उत्तर, कर्तव्य पालन और सत्यता में बड़ा घनिष्ठ संबंध है। K S E B solution second PUC Hindi answers. प्रश्न दो, बहुत से लोग नीति और आवश्यकता के बहाने किसकी रक्षा करते हैं? उत्तर, बहुत से लोग नीति और आवश्यकता के बहाने झूठ की रक्षा करते हैं। दो, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। प्रश्न एक, घर और समाज में मनुष्य का जीवन किन किन के प्रति कर्तव्यों से भरा पड़ा है? उत्तर, प्रारंभ में कर्तव्य की शुरुआत घर से ही होती है क्योंकि माता पिता की ओर माता पिता का कर्तव्य बच्चों के ओर दिख पड़ता है। इसके अलावा पति पत्नी, स्वामी सेवक और स्त्री पुरुष के परस्पर अनेक कर्तव्य होते हैं। घर के बाहर मित्रों, पड़ोसियों और अन्य समाज में रहने वालों के प्रति भी हमारे कर्तव्य होते हैं।
हमारे कर्तव्य घर के प्रति, घर वालों के प्रति और समाज में रहने वाले लोगों के प्रति अगर हम न करें तो हम लोगों की दृष्टि से गिर जाते हैं। बड़ों का आदर, गुरुजनों का सम्मान, सबकी मदद जैसे घर के कर्तव्य है वैसे ही रास्ते पर न थूकना, सबसे सभ्य व्यवहार रखना आदि सामाजिक कर्तव्य होते हैं। प्रश्न दो, मन की शक्ति कैसी है? उत्तर, कर्तव्य और सत्यता निबंध में डॉक्टर श्याम सुंदर दास कहते हैं कि हम लोगों के मन में एक ऐसी शक्ति है जो हमें सभी बुरे कामों को करने से रोकती है और अच्छे कामों की ओर हमारी प्रवृत्ति को झुकाती है। यह बहुधा देखा गया है कि जब कोई बुरा काम करता है तब बिना किसी के कहे आप ही लजाता है और मन में दुखी होता है। इसलिए हमारा यह धर्म है कि हमारी आत्मा हमें जो कहे उसके अनुसार हम करें। हमारा मन किसी काम को करने से हिचकिचाए और दूर भागे तब कभी उस काम को नहीं करना चाहिए। दृढ़ विश्वास और साहस से मन को धर्म पालन करने की ओर लगाना चाहिए। प्रश्न तीन, धर्म पालन करने के मार्ग में क्या क्या अड़चनें आती हैं? उत्तर, धर्म पालन करने के मार्ग में सबसे बड़ी बाधा चित्त की चंचलता, उद्देश्य की अस्थिरता और मन की निर्बलता पड़ती है। मनुष्य के कर्तव्य मार्ग में एक ओर तो आत्मा के भले और बुरे कामों का ज्ञान और दूसरी ओर आलस्य और स्वार्थपरता रहती है। मनुष्य इन दोनों के बीच पड़ा रहता है। अगर उसका मन पक्का हुआ तो वो आत्मा की आज्ञा मानकर अपने धर्म का पालन करता है। अगर स्वार्थ में पड़कर दुविधा में पड़ जाएगा तो वो धर्म पालन के विरुद्ध काम करेगा। इसलिए आत्मा जिस बात को करने की प्रवृत्ति दे, हम वही काम करें। प्रश्न चार, अंग्रेजी जहाज बीच समुद्र में डूबते समय पुरुषों ने कैसे अपना धर्म निभाया? उत्तर, अंग्रेजी जहाज में छेद होने के कारण जब जहाज डूबने लगा तो जहाज पर के पुरुषों ने जितनी भी औरतें और बच्चे थे उन सबको नाव पर चढ़ाकर विदा कर दिया। बाकी सारे पुरुष छत पर इकट्ठा होकर भगवान की प्रार्थना करते ज्यों की त्यों खड़े रहे और नाव डूब गई। वे मर गए, लेकिन उन्होंने अपना कर्तव्य निभाया। उन्होंने अपना यह धर्म समझा कि खुद का प्राण देकर स्त्रियों और बच्चों के प्राण उन्होंने बचाए। प्रश्न पाँच, झूठ की उत्पत्ति और उसके कई रूपों के बारे में लिखिए। उत्तर, झूठ की उत्पत्ति पाप, कुटिलता और कायरता के कारण होती है। बहुत से लोग नीति और आवश्यकता के अनुसार झूठ बोलने का बहाना बनाते हैं।
संसार में बहुत से ऐसे नीच लोग हैं जो झूठ बोलकर अपने को बचा लेते हैं, लेकिन यह सब सच नहीं। झूठ बोलना पाप का ही काम है और उससे कोई काम भी नहीं होता। झूठ बोलना और भी कई रूपों में देख पड़ता है, जैसे चुप रहना, किसी बात को बढ़ाकर कहना, किसी बात को छिपाना, भेद बदलना, दूसरों के हाँ में हाँ मिलाना, वचन देकर पूरा न करना आदि। प्रश्न छह, मनुष्य का परम धर्म क्या है? उसकी रक्षा कैसे करनी चाहिए? उत्तर, मनुष्य का परम धर्म है सत्यता के साथ कर्तव्य पालन करना। सत्य बोलने को सबसे श्रेष्ठ मानना चाहिए और कभी झूठ नहीं बोलना चाहिए, चाहे उससे कितनी ही अधिक हानि क्यों न होती हो। सत्य बोलने से ही समाज में हमारा सम्मान हो सकेगा और हम आनंदपूर्वक अपना समय बिता सकेंगे, क्योंकि सच्चे को सब लोग चाहते हैं और झूठे से सभी घृणा करते हैं। यदि हम सदा सत्य बोलना अपना धर्म मानेंगे तो हमें अपने कर्तव्य पालन करने में कुछ भी कष्ट न होगा और बिना किसी परिश्रम और कष्ट के हम अपने मन में संतुष्ट और सुखी बने रहेंगे। अपनी आत्मा के कहने के अनुसार दृढ़ विश्वास और साहस से काम लेकर सत्य की रक्षा करनी चाहिए। प्रश्न सात, कर्तव्य पालन और सत्यता के बीच घनिष्ठ संबंध है, कैसे? स्पष्ट कीजिए। उत्तर, कर्तव्य पालन और सत्यता के बीच बड़ा घनिष्ठ संबंध है। उसका वर्णन करते हुए डॉक्टर श्याम सुंदर दास कहते हैं, जो मनुष्य अपने कर्तव्य का पालन करता है, वो अपने कामों और वचनों में सत्यता का बर्ताव भी रखता है। वो ठीक समय पर उचित रीति से अच्छे कामों को करता है। संसार में कोई काम झूठ बोलने से नहीं चल सकता। यदि किसी घर के सब लोग झूठ बोलने लगें तो कोई काम न हो सकेगा और सब लोग बड़ा दुख भोगेंगे। अतएव सत्यता को सबसे ऊंचा स्थान देना उचित है। ससंदर्भ स्पष्टीकरण कीजिए। प्रश्न एक, जिधर देखो उधर कर्तव्य ही कर्तव्य देख पड़ते हैं। उत्तर, प्रसंग। प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक साहित्य गौरव के कर्तव्य और सत्यता नामक पाठ से लिया गया है, जिसके लेखक डॉक्टर श्याम सुंदर दास हैं। संदर्भ, लेखक ने कर्तव्य के महत्व के बारे में बताते हुए इसे कहा है। स्पष्टीकरण, लेखक कहते हैं कि कर्तव्य करना हम लोगों का परम धर्म है और जिसके न करने से हम लोग औरों की दृष्टि में गिर जाते हैं। कर्तव्य करने का आरंभ पहले घर से ही होता है, क्योंकि यहाँ बच्चों का कर्तव्य माता-पिता की ओर और माता-पिता का कर्तव्य लड़कों की ओर दिखाई पड़ता है। इसके अतिरिक्त पति पत्नी, स्वामी सेवक और स्त्री पुरुष के परस्पर अनेक कर्तव्य हैं। घर के बाहर हम मित्रों, पड़ोसियों और प्रजाओं के परस्पर कर्तव्यों को देखते हैं।
इस तरह समाज में जिधर देखो उधर कर्तव्य ही कर्तव्य दिखाई देते हैं। प्रश्न दो, कर्तव्य करना न्याय पर निर्भर है। उत्तर, प्रसंग, प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक साहित्य गौरव के कर्तव्य और सत्यता नामक पाठ से लिया गया है, जिसके लेखक डॉक्टर श्याम सुंदर दास हैं। संदर्भ, कर्तव्य करने की महत्ता का वर्णन करते हुए लेखक इस वाक्य को पाठकों से कहते हैं। स्पष्टीकरण, डॉक्टर श्याम सुंदर दास कहते हैं कि कर्तव्य करना हम लोगों का परम धर्म है। संसार में मनुष्य का जीवन कर्तव्यों से भरा पड़ा है। घर में पारिवारिक सदस्यों के बीच और समाज में मित्रों, पड़ोसियों और प्रजाओं के बीच मनुष्य को अपना कर्तव्य निभाना पड़ता है। समाज के प्रति, देश के प्रति सच्चा कर्तव्य निभाने से हम लोगों के चरित्र की शोभा बढ़ती है। कर्तव्य करना न्याय पर निर्भर है। ऐसे सामाजिक न्याय को समझने पर हम लोग प्रेम के साथ कर्तव्य निभा सकते हैं। प्रश्न तीन, इसलिए हमारा यह धर्म है कि हमारी आत्मा हमें जो कहे उसके अनुसार हम करें। उत्तर, प्रसंग, प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक साहित्य गौरव के कर्तव्य और सत्यता नामक पाठ से लिया गया है, जिसके लेखक डॉक्टर श्याम सुंदर दास हैं। संदर्भ, लेखक ने धर्म और आत्मा के बारे में कहा है कि हमारी आत्मा जो कहती है उसका पालन करना ही हमारा धर्म है। स्पष्टीकरण, लेखक धर्म और आत्मा के बारे में कहते हैं कि हमारी आत्मा हमें जो कहती है वही कार्य करना हमारा धर्म है। हमारा मन बड़ा विलक्षण है। यह हमें बुरे कर्म करने से रोकता है। चोरी करने के पश्चात हमारा मन हमें पश्चाताप के लिए मजबूर करता है। बुरा कर्म करने वाला लज्जित हो जाता है। प्रश्न चार, इसी प्रकार जो लोग स्वार्थी होकर अपने कर्तव्य पर ध्यान नहीं देते वे संसार में लज्जित होते हैं और सब लोग उनसे घृणा करते हैं। उत्तर, प्रसंग, प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक साहित्य गौरव के कर्तव्य और सत्यता नामक पाठ से लिया गया है, जिसके लेखक डॉक्टर श्याम सुंदर दास हैं। संदर्भ, प्रस्तुत वाक्य को लेखक ने स्वार्थी लोगों के स्वभाव के बारे में बताते हुए कहा है। स्पष्टीकरण, लेखक स्वार्थी लोगों के बारे में कह रहे हैं कि जो स्वार्थी लोग अपने कर्तव्यों की ओर ध्यान नहीं देते वे संसार में लज्जित भी होते हैं और लोग उनसे घृणा भी करते हैं। प्रश्न पाँच, सत्य बोलने से ही समाज में हमारा सम्मान हो सकेगा और हम आनंदपूर्वक हमारा समय बिता सकेंगे।
उत्तर, प्रसंग, प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक साहित्य गौरव के कर्तव्य और सत्यता नामक पाठ से लिया गया है, जिसके लेखक डॉक्टर श्याम सुंदर दास हैं। संदर्भ, लेखक सत्यता की महत्ता का वर्णन करते हुए यह वाक्य पाठकों से कहते हैं। स्पष्टीकरण, लेखक कर्तव्य और सत्यता के बारे में कहते हैं कि कर्तव्य करना हम लोगों का परम धर्म है। कर्तव्य और सत्यता के बीच घना संबंध है। यदि हम सत्यता के साथ अपने कर्तव्य का पालन करेंगे तो हमारे चरित्र की शोभा और बढ़ेगी। इसलिए हम सब लोगों का परम धर्म है कि सत्य बोलने को सबसे श्रेष्ठ मानें और कभी झूठ न बोलें, चाहे उससे कितनी ही अधिक हानि क्यों न होती हो। सत्य बोलने से ही समाज में हमारा सम्मान हो सकेगा और हम आनंद पूर्वक अपना समय बिता सकेंगे, क्योंकि सच्चे को सब चाहते हैं और झूठे से सभी घृणा करते हैं। अगर हम कर्तव्य पालन में सत्य मार्ग अपनाएंगे तो हम अपने मन में सदा संतुष्ट और सुखी बने रहेंगे। वाक्य शुद्ध कीजिए। प्रश्न एक, मन में ऐसा शक्ति है। उत्तर, मन में ऐसी शक्ति है। प्रश्न दो, तुम तुम्हारे धर्म का पालन करो। उत्तर, तुम अपने धर्म का पालन करो। प्रश्न तीन, उसे दिखावा नहीं रुचती है। उत्तर, उसे दिखावा नहीं रुचता है। प्रश्न चार, लोगों ने झूठी चाटुकारी करके बड़े बड़े नौकरियां पा लीं। उत्तर, लोगों ने झूठी चाटुकारी करके बड़ी बड़ी नौकरियां पा लीं। प्रश्न पाँच, मनुष्य के जीवन कर्तव्य से भरा पड़ा है। उत्तर, मनुष्य का जीवन कर्तव्य से भरा पड़ा है। कोष्ठक में दिए गए उचित शब्दों से रिक्त स्थान भरिए। सम्मान, घृणा, सत्य, कर्तव्य, प्रवृत्ति। प्रश्न एक, सच्चाई की ओर हमारी झुकती है। उत्तर, प्रवृत्ति। प्रश्न दो, मनुष्य का परम धर्म बोलना है। उत्तर, सत्य। प्रश्न तीन, स्वार्थी लोग अपने पर ध्यान नहीं देते। उत्तर, कर्तव्य। प्रश्न चार, कुत्सित लोगों से सभी करते हैं। उत्तर, घृणा। प्रश्न पाँच, सत्य बोलने से हमारा होगा। उत्तर, सम्मान। निम्नलिखित वाक्यों को सूचनानुसार बदलिए। प्रश्न एक, झूठे से सभी घृणा करते हैं। भविष्यत काल में बदलिए। उत्तर, झूठे से सभी घृणा करेंगे। प्रश्न दो, वो मेरी किताब की चोरी करता है। भूतकाल में बदलिए। उत्तर, उसने मेरी किताब चोरी की अथवा वो मेरी किताब चोरी करता था। प्रश्न तीन, हमारा जीवन सदा अनेक कार्यों में व्यस्त रहेगा। वर्तमान काल में बदलिए। उत्तर, हमारा जीवन सदा अनेक कार्यों में व्यस्त रहता है।
सात। लिंग पहचानिए। शक्ति, काम, धर्म, दृष्टि, बात, नौकरी, मार्ग, मिठाई। स्त्रीलिंग दृष्टि, बात, नौकरी, मिठाई। पुल्लिंग मार्ग, काम, धर्म, शक्ति। आठ। निम्नलिखित शब्दों के साथ उपसर्ग जोड़कर नए शब्दों का निर्माण कीजिए। चरित्र, स्वार्थ, धर्म, मान, सत्य। उपसर्ग, शब्द, नए शब्द सत, चरित्र, सच्चरित्र, नेह, स्वार्थ, निस्वार्थ, अ, धर्म, अधर्म, अप, मान, अपमान, अ, सत्य, असत्य। निम्नलिखित शब्दों में से प्रत्यय अलग कर लिखिए। सत्यता, अस्थिरता, चंचलता, मनुष्यता, आवश्यकता, कायरता। सत्यता, सत्य, ता अस्थिरता, अस्थिर, ता चंचलता, चंचल, ता मनुष्यता, मनुष्य, ता आवश्यकता, आवश्यक, ता कायरता, कायर, ता एक्स। अन्य वचन रूप लिखिए। नौकरी, स्त्री, रीति, वस्तु, आज्ञा। नौकरी, नौकरियां, स्त्री, स्त्रियां, रीति, रीतियां, वस्तु, वस्तुएं, आज्ञा, आज्ञाएं। शी. विलोम शब्द लिखिए। प्रारंभ, सत्य, धर्म, उन्नति, सफल, ऊंचा, अच्छा, आदर, निर्बल, स्थिर। प्रारंभ, अंत, सत्य, असत्य, धर्म, अधर्म, उन्नति, अवनति, सफल, विफल, असफल, ऊंचा, नीचा, अच्छा, बुरा, आदर, अनादर, निर्बल, सबल, स्थिर, अस्थिर। कर्तव्य और सत्यता। लेखक परिचय। मूर्धन्य साहित्यकार तथा भाषाविद श्याम सुंदर दास जी का जन्म 1875 ई में काशी में हुआ। आपने अठारह सौ सत्तानवे ई में बीए की उपाधि प्राप्त की। आपने हिंदू school में अध्यापन कार्य किया। तदुपरांत लखनऊ के कालीचरण school में हेड मास्टर रहे। आप 1921 ई में काशी हिंदू विश्वविद्यालय के हिंदी विभाग में अध्यक्ष पद पर नियुक्त हुए। डॉक्टर दास में हिंदी के प्रति अनन्य निष्ठा थी। अपने विद्यार्थी काल में ही अपने दो सहयोगियों की सहायता से 16 जुलाई अठारह सौ तिरानवे में नागरी प्रचारणी सभा की स्थापना की। आपने जिस निष्ठा से हिंदी के अभावों की पूर्ति के लिए लेखन कार्य किया और उसे कोश, इतिहास, काव्यशास्त्र, भाषाविज्ञान, अनुसंधान, पाठ्य पुस्तक और संपादित ग्रंथों से सजाकर इस योग्य बना दिया कि वो इतिहास के खंडहरों से बाहर निकलकर विश्वविद्यालयों के भव्य भवनों तक पहुंची। आपकी साहित्य साधना की महत्ता को स्वीकारते हुए हिंदी साहित्य सम्मेलन ने साहित्य वाचस्पति तथा काशी हिंदू विश्वविद्यालय ने डी लिट की उपाधि से गौरवान्वित किया। 1945 में आपका स्वर्गवास हुआ। मौलिक कृतियाँ, नागरी वर्णमाला, साहित्य लोचन, भाषा विज्ञान, हिंदी भाषा का विकास, भारतेंदु हरिश्चंद्र, हिंदी भाषा और साहित्य, गोस्वामी तुलसीदास, भाषा रहस्य, मेरी आत्म कहानी आदि। संपादन, चंद्रावली, रामचरितमानस, पृथ्वीराज रासो, हिंदी वैज्ञानिक कोश, कबीर ग्रंथावली, सरस्वती आदि। कर्तव्य और सत्यता पाठ का आशय, प्रस्तुत निबंध डॉक्टर श्याम सुंदर दास द्वारा लिखित नीति शिक्षा नामक ग्रंथ से लिया गया है। इस निबंध में लेखक ने हमें अपने कर्तव्यों के प्रति निष्ठावान बनने के लिए प्रेरित किया है। वे सत्यता को खुले रूप में अपनाने का आग्रह करते हैं। झूठ बोलना, पाप कार्य करना, कायरता जैसे दुर्गुणों को छोड़कर सत्य मार्ग पर चलने के लिए प्रेरित करते हैं। आपके विचार अत्यंत प्रेरणादायक हैं। विद्यार्थियों के मन में कर्तव्य और सत्यता के प्रति जागरूकता लाने के उद्देश्य से इस पाठ का चयन किया गया है। कर्तव्य और सत्यता समरी इन हिंदी। कर्तव्य करना हम लोगों का परम धर्म है। कर्तव्य करने का आरंभ घर से ही शुरू होता है। कर्तव्य करना न्याय पर निर्भर है। इससे हमारा संतोष और आदर बढ़ता है। घर के बाहर समाज में भी मित्रों, पड़ोसियों, नागरिकों के परस्पर कर्तव्यों को देखा जा सकता है। इस प्रकार संसार में मनुष्य का जीवन कर्तव्यों से भरा पड़ा है। मनुष्य समाज में रहता है, अतः आसपास के लोगों के प्रति, समाज के प्रति और देश के प्रति हर एक के कई कर्तव्य होते हैं। कर्तव्यों के पालन से चरित्र की शोभा बढ़ती है। मन की शक्ति हमें बुरे कर्मों से रोकती है और अच्छे कर्मों की ओर मोड़ती है। बुरे कर्मों से मन दुखी होता है और पछतावा होता है। अतः इन चीजों से सदा बचते रहना चाहिए। कुछ लोग ठग विद्या को अपनाकर, झूठ का सहारा लेकर, चाटुकारिता को अपनाकर धन कमाते हैं, जीवन में आगे बढ़ते हैं और समाज में सम्मान पाते हैं। बुराई से भरे इस मार्ग को नहीं अपनाना चाहिए। सन्मार्ग पर चलने वालों को समाधान होता है, उन्हें तृप्ति मिलती है। धर्म के मामले में चित्त की चंचलता, उद्देश्य की अस्थिरता और मन की निर्बलता बाधा डालती है। स्वार्थी प्रवृत्ति भी अड़चन पैदा करती है। आलस्य और भले बुरे कर्मों का ज्ञान, यह भी बाधक है।
डूबते जहाज का उदाहरण देते हुए कहा गया है कि पुरुषों ने अपने प्राणों की चिंता किए बिना स्त्रियों को बचाने का कर्तव्य पालन किया। कर्तव्य और सत्यता का चोली दामन का रिश्ता है। संसार में कोई काम झूठ बोलने से नहीं चल सकता। कुछ लोग अप्रिय सत्य का सहारा लेकर झूठ बोलते हैं। लेखक की दृष्टि में यह पाप है। ऐसे लोगों की पोल एक दिन खुल ही जाती है। संसार में कई लोग ऐसे हैं जो झूठ बोलने को चतुराई समझते हैं। कई प्रकार के झूठ बोलने वाले लोग संसार को नष्ट कर देते हैं। मनुष्य का परम धर्म है सत्य बोलना। सत्य बोलने से ही समाज में हमारा सम्मान बढ़ता है। लेखक अंत में सत्यम वद धर्मम चर की उक्ति के माध्यम से कहते हैं कि सत्य बोलने से ही धर्म की रक्षा होती है। इस प्रकार कर्तव्य और सत्यता से सुख और संतोष की प्राप्ति होती है। कर्तव्य और सत्यता Summary in English As human beings, our foremost duty is to do our work. Work begins at home. Doing our duty is a question of justice. Doing our duty increases our satisfaction and self-respect. When we step out of our home and into society, we are obliged to work mutually, in association with friends, neighbors and townsfolk. In this manner, a person's whole life is filled with various responsibilities and duties. Man is a social animal. Therefore, there are many duties that a man has towards his fellow beings, towards society and towards the nation. By doing our duty, we improve upon our character. The power of the mind can prevent us from doing an evil deed and instead, turn us towards good deeds. Evil deeds make our mind unhappy and we feel regret. Therefore, we must always stay away from bad deeds. Some people use the art of trickery and deceit, some make use of lies and falsehood, and some turn to flattery and false praise to get ahead in life and to earn money. Such people also get ahead in life, make a name for themselves and earn respect in society. However, one must not walk down this path. Those who walk on the righteous path have their doubts and objections removed, they are reconciled to the truth and they find satisfaction and gratification in life. The volatility of the intellect, the instability of our goals and objectives, and the weaknesses of our mind are all obstacles in the path of righteousness. A selfish nature also creates hindrances. Laziness and ignorance of right and wrong are also impediments. The example of a sinking ship has been given often to show that men have taken up the obligation of saving women's lives even at the cost of their own.
Duty and truth have a very close relationship. In life, no work can be done by telling lies. Some people swear upon the truth and tell lies. According to the author, this is a great sin. Such people are exposed sooner or later. In the world, there are many people who think that telling lies is nothing but smartness. Many different types of liars have brought ruin to the world. Speaking the truth is the foremost duty and responsibility of every person. Only by speaking the truth does our respect in society increase. In conclusion, the writer tells us of a proverb, Satyam Vada, Dharma Chakra, which means that only by telling the truth can righteousness be preserved in the world. In this manner, doing our duty and telling the truth give us happiness and satisfaction in life.